Hello everyone, welcome to a class of HSC Board Bookkeeping and Accountancy. Topic चल रहा है Dissolution of Partnership Firm. हमारी सीरीज चल रही है illustration की, आज कर रहे illustration number 5। Previous video I button में चेक करें, डिस्क्रिप्शन में लिंक है वो भी चेक करें। So let's begin with question number 5. So illustration 5, sun, moon and star are partner in a firm sharing profit and loss in the ratio of 5 3 2. They agreed to dissolve the firm on 31st March 2019. Balance sheet दी गई है, liabilities है, capital है। Capital partners capital account में क्रेडिट साइड, क्योंकि लायबिलिटी क्रेडिट होता है, एसेट डेबिट होता है, तो ये सारी एंट्रियां क्रेडिट साइड जाएंगी। रिजर्व फंड पार्टनर्स कैपिटल में क्रेडिट साइड, और ये तीन बंदे में बटेगा, 5 3 2, सन, स्टार और मून यहाँ पे दिया हुआ है, तो तीन बंदे याद रखें। लाइफ पॉलिसी फंड है तो नॉर्मल लाइबिलिटी तीनों ट्रीट करेंगे। Creditor outstanding rent, furnitures, goodwill, life policy, ये सब आपके रियलाइजेशन में डेबिट साइड जाएंगे। ये सरेंडर वैल्यू है, ये एस के अगेंस्ट में होता है। फिर नेक्स्ट है cash at bank, cash bank account बनाना है। मून पार्टनर्स कैपिटल में जाएगा डेबिट साइड, ये ऊपर लिखने से फायदा होता है। फिर during the, uh, firm dissolution furniture, stock were taken over by Sun हो रहा है। फर्नीचर की कीमत 35 है, स्टॉक की कीमत 28 है, तो सन लेके जा रहे हैं, तो Sun account debit to realisation, तो स्टॉक और फर्नीचर दोनों को टिक मार्क कर लें। Joint life policy where surrender and debtor were realise, यानी एक तरह से दोनों एसेट्स को आप बेच रहे हो, मगर डेटर जो बिक रहा है उस पर 20% डिस्काउंट माइनस करके लेने का, 10% 6000, 20% 12000, यानी 60,000 में से 12 गया तो 48,000 लेने का। जॉइंट लाइफ पॉलिसी में कोई अमाउंट नहीं तो 30 का 30 ही लेने का। एनी how assets बिक रहे हैं, पैसा आ रहा है बैंक अकाउंट में डेबिट, रियलाइजेशन में क्रेडिट। फिर क्रेडिटर वो टेकन ओवर बाय मून लेके जा रहे हैं, यानी पेड कर रहे हैं, तो realisation account debit to Moon account, ठीक है, मून में क्रेडिट होगा।
और क्रेडिटर की बात हो गई, टिक मार्क कर लेते हैं। रियलाइजेशन एक्सपेंस, ये भी लाइबिलिटी है, पेड करनी होती है, तो रियलाइजेशन टू बैंक अकाउंट। अब हमने एसेट्स और लाइबिलिटी को टिक मार्क कर लिए, तो अब देखते हैं। देखो गुडविल के बारे में कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, क्वेश्चन मार्क है हमारे लिए, मगर कंपनी ही बंद हो गई है। कंटिन्यू होता तो गुडविल का भी पैसा मिल सकता था, दूसरी कोई कंपनी टेक ओवर करती तो। ये तो कंपनी टोटली बंद हो रही है, यानी इसके गुडविल भी क्या हो गया, नील हो गया, तो यानी इसको कंसिडर करने का नहीं। और फिर लाइबिलिटी में जॉइंट लाइफ पॉलिसी फंड, ये तो सरेंडर वैल्यू इसके अगेंस्ट है, यानी इसको भी कंसिडर करने का नहीं। हाँ, आउटस्टैंडिंग रेंट है, भाड़ा बाकी है, तो सामने वाला तो जिंदा है ही है, वो तो लेगा भाड़ा अपना, तो ये इसके बारे में भी डिटेल नहीं है, तो मगर इसको अभी आपको एंट्री पास करनी पड़ेगी, रियलाइजेशन टू बैंक। तो ये चीज़ समझना, गुडविल कंपनी ख़त्म हो गई तो नाम रहेगा ही नहीं, तो इसके लिए इसको कोई ट्रीटमेंट देना नहीं है। Joint life policy fund surrender value इसके सामने होता है, तो यानी इसका भी ट्रीटमेंट पास करते नहीं है। तो अब चलते हैं सोल्यूशन की तरफ बच्चों। पहला बैलेंस शीट लेते हैं, सन स्टार क्रेडिट है तो बाय बैलेंस ब्रॉड डाउन, और मून भाई डेबिट में थे तो यहाँ डेबिट में लिखेंगे to balance brought down. Now next is reserve fund पंद्रह हजार, इनके रेशियो में बांट देंगे, फाइव थ्री टू का रेशियो है, फाइव थ्री एट नाइन टेन, यानी पंद्रह हजार को दस से डिवाइड करें, डेढ़ हजार आया, डेढ़ हजार into two into three into five. फिर तीनों लाइबिलिटी हैं, लाइबिलिटी के नीचे लिख लेते हैं तीनों को, and total comes to sixty thousand. फिर एसेट्स हैं, सारे एसेट्स आ जाएंगे एसेट्स के नीचे, total one lakh forty five. Cash at bank, bank में डेबिट साइड है, डेबिट लिखा है इसलिए अपने को समझ में आता है कि डेबिट में लिखने का ये। फिर मून तो लिख दिया हमने, अब एडजस्टमेंट देखते हैं। एडजस्टमेंट पहला था फर्नीचर स्टॉक का, सन कैपिटल में डेबिट और रियलाइजेशन में क्रेडिट। बाइफिकेशन है, दो एसेट्स है तो आप उन रियलाइजेशन में पहला लिखते हैं, यहाँ पे, यहाँ पे नाम लिखेंगे बाय सन कैपिटल, फर्नीचर और स्टॉक, टोटल कम्स टू 63, और ये 63 डायरेक्शन में यहाँ डेबिट साइड लिख देंगे टू रियलाइजेशन अकाउंट। फिर जॉइंट लाइफ पॉलिसी डेटर को बेच के पैसा लेना है, बैंक अकाउंट में डेबिट और रियलाइजेशन में क्रेडिट। यहाँ पे भी दो एसेट है तो पहले यहाँ लिख लेते हैं। जॉइंट लाइफ पॉलिसी जो क्वेश्चन में दिया था वो तीस हजार, और डेटर वापस से बोला साठ हजार में से बीस टका माइनस करके तो बारह हजार आया था, साठ हजार का बीस टका तो बारह हजार माइनस किए तो कितना है forty eight, total comes to seventy eight. और ये सेवेंटी एट यहाँ क्रेडिट है, यहाँ पे कहाँ जाएगा डेबिट साइड। फिर क्रेडिटर मून पेड कर रहा है, तो मून पेड कर रहा है तो मून में क्रेडिट और रियलाइजेशन में debit. To Moon capital credit twenty four thousand. Figure जो दिया है एडजस्टमेंट में वो फिगर लेने का, अगर फिगर दिया ही नहीं, जैसे जॉइंट ऑफ पॉलिसी का फिगर यहाँ नहीं था तो आप फिर क्वेश्चन में जो फिगर है वो लेने का। दिया है अमाउंट तो अमाउंट कंसीडर करेंगे। और फिर मून में क्रेडिट साइड लिखेंगे यहाँ पे twenty four thousand by realisation account. Full form लिखें, या स्क्रीन में नहीं आ रहा था इसलिए मैंने शॉर्ट फॉर्म लिखा, आप फुल फॉर्म लिखे, रियलाइजेशन अकाउंट करके पूरा लिखे। फिर एक्सपेंसेस है हमारा रियलाइजेशन में डेबिट और बैंक में क्रेडिट। इसके साथ आप उन एक और एंट्री ऐड कर सकते हैं, ये आउटस्टैंडिंग रेंट, क्योंकि इसके बारे में क्वेश्चन नहीं था, मैंने बोला इसको पेमेंट करना पड़ेगा, तो दोनों कंबाइन करके पेमेंट कर लेते हैं अपन यहाँ पे। To bank account outstanding rent, amount नहीं है तो क्वेश्चन का अमाउंट, और रियलाइजेशन एक्सपेंस दिया हुआ है दो हज़ार, टोटल छः हज़ार, और ये छः हज़ार बैंक में क्रेडिट साइड जाएगा। अब बच्चों सारे एडजस्टमेंट वगैरह हो गए हैं तो अभी आप उन क्लोज कर लेते हैं, इन क्वेश्चन हटा दें। तो आपका ये सब में क्रेडिट साइड बढ़ा है, टू लाख वन थाउजेंड आया, और एस को डेबिट से माइनस करें तो आपको प्रॉफिट आया, तो प्रॉफिट is twenty six thousand. Profit बटेगा तीनों में फाइव थ्री टू में, यानी डिवाइड बाय टेन करना पहले, छब्बीस हज़ार divide by ten two thousand six hundred आएगा। Two thousand six hundred into two into three into five, ये अमाउंट आ गए। अब ये डेबिट है तो पार्टनर्स कैपिटल में क्रेडिट साइड जाएगा, बाय रियलाइजेशन अकाउंट, ब्रैकेट में लिखे प्रॉफिट है ये। अब इसके बाद ला, सेकेंड लास्ट है पार्टनर्स को इंडिविजुअल बंद करने का। अभी पहला सन की बात करते हैं, तो सिक्सटी थ्री डेबिट है और तीस चालीस पचास फिफ्टी फाइव, यानी आपका डेबिट साइड बढ़ा है, तो सिक्सटी थ्री दोनों साइड लिखते हैं। इससे आपका क्रेडिट माइनस करें तो जो भी बैलेंस आएगा वो बैंक में जाने वाला है, तो बैंक लिखना उसका नाम।
Same way moon, moon का डेबिट दस है और क्रेडिट तो बड़ा ही है, twenty eight, twenty nine, thirty five something आया, तो थर्टी सिक्स थ्री हंड्रेड। इससे दस हज़ार माइनस करें तो छब्बीस हज़ार तीन सौ। बैंक, यहाँ पे भी बैलेंस आएगा तो बैंक लिखने का, यहाँ पे भी बैलेंस आए तो बैंक लिखने का। फिर यहाँ क्रेडिट ही बढ़ा है इसका, ये नाइन्टी थ्री टू हंड्रेड, और माइनस करने के लिए कुछ भी नहीं अपने पास, तो यही अमाउंट रहेगा नाइन्टी थ्री टू हंड्रेड। अब डेबिट वाला क्रेडिट में जाएगा और क्रेडिट वाला डेबिट में जाएगा, तो सन है तो सन को यहाँ लिखते हैं, और मून और स्टार क्रेडिट में जाएंगे यहाँ पे। अमाउंट ध्यान से लिखना। और जब पोस्टिंग हो गई है तो फाइनली आपका बैंक अकाउंट क्या होना चाहिए, टैली होना चाहिए। Tally figure is one lakh twenty five five hundred. तो इस तरह से आज हमने illustration में फाइव किया बच्चों, होप सो, अ, डाउट नहीं हो। इसमें जो इम्पोर्टेंट पार्ट था देखो गुडविल था और जॉइंट लाइफ पॉलिसी फंड, तो ये इंटेंजिबल एसेट्स है वैसे भी, क्योंकि एग्जिस्ट ही नहीं करते, तो इसलिए इसके बारे में अगर इंफॉर्मेशन नहीं है तो इनको नहीं बेचना। जैसे लाइबिलिटी था, आउटस्टैंडिंग रेंट, इनके बारे में भी कोई एडजस्टमेंट नहीं था, मगर इनको पेमेंट करना ही पड़ेगा। रेंट किसी का भाड़ा बाकी है तो वो बंदा तो जिंदा तो है ही है ना, वो तो फिजिकली है, वो टेंजिबल है, तो उसको अपने को रेंट देना पड़ेगा। तो ये चीज़ को समझना है आपको। तो hope so question number five clear हो। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में जल्दी मिलेंगे बच्चों। Thank you, thank you for watching the video. God bless you.